दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, मायावती को याद आया ऊना कांड तो ममता बोली चुन चुन कर बदला लूंगी। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2014 में बीजेपी उत्तर प्रदेश में जो करिश्मा कर पाई, क्या उसे 2019 में दोबारा कर पाएगी? अगर नहीं तो फिर सीट कहां से आएगी? बीजेपी की नजर बंगाल पर है और यही वजह है कि ममता बनर्जी अपने किले को बचाने के लिए चुनावी अखाड़े में ताल ठोक करके उतर आई हैं। प्रधानमंत्री मोदी के निशाने पर मायावती भी हैं, क्योंकि यूपी में बीजेपी को अलग नुकसान होता है तो उनकी वजह से मायावती के साथ अखिलेश का गठबंधन है। छठे चरण का चुनाव खत्म हो चुका है, लेकिन ममता, मायावती और मोदी के बीच महाभारत अभी जारी है। चुनाव जीतने के लिए पश्चिम बंगाल और यूपी के नैतिकता के मूल पर हर रोज टूट रहे हैं, या यूं कहे कि हर मंच ही टूट रहे हैं। मायावती के लिए सत्ता एक लक्ष्य है और इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए जीत जरूरी है, क्योंकि अगर इस चुनाव में भी हार गई तो समझिए कि उनके सियासत बहुत ही हद तक सिमट जाएगी। वहीं पश्चिम बंगाल के ममता बनर्जी हो गई तो फिर कहने की जरूरत ही नहीं। पश्चिम बंगाल में जो सियासी कीचड़ फैला है उसमें कमल खिल जाएगा और यूपी बंगाल जीतने का मतलब मोदी जानते हैं कि दिल्ली के अखाड़े में ताल ठोकर के फिर से वापस आ जाएंगे। इसीलिए पश्चिम बंगाल में ममता और यूपी में मायावती दोनों को पीएम ने अपने हमलों से बेचैन कर दिया है। 2019 की चुनावी जंग में बंगाल और उत्तर प्रदेश आज सबसे कड़वे युद्ध का नाम है। सियासत के कदमों को जमाए रखने और उखाड़ देने की इस लड़ाई में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूपी में होते तो मायावती को घेरते, पश्चिम बंगाल में होते तो ममता को, क्योंकि यहां बाजी अगर बीजेपी मार ले गई तो 2019 की जंग जीतना तय हो जाएगा। पिछले दिनों अलवर में हुई गैंगरेप पर जो मामला सामने आया है उसे इस चुनावी माहौल में भी मुद्दा बना दिया है। एक महिला के साथ राजस्थान के अलवर में पांच लोगों ने गैंगरेप किया। इस पर प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि इसे दबाने की कोशिश की गई क्योंकि राजस्थान की केंद्र सरकार को वोट बैंक की चिंता है। नरेंद्र मोदी ने मायावती से सवाल पूछा है कि आप तो उस समाज की नेता हैं, तो फिर राजस्थान सरकार को समर्थन क्यों दे रही है? मायावती ने प्रधानमंत्री के सवाल का जवाब नहीं दिया, उल्टे प्रधानमंत्री से सवाल पूछने लगी। दरअसल उत्तर प्रदेश में बीजेपी 2014 की अविश्वसनीय जीत फिर से हासिल करना चाहती है, लेकिन मुश्किल इस बार यह है कि इस बार यूपी के समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी का तालमेल हो गया है। इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी मायावती को एससी एसटी की याद दिलाते हैं तो मायावती इसे हताश हो जाती है। वैसे मायावती के बाद ममता दीदी ही जो प्रधानमंत्री मोदी को सबसे ज्यादा परेशान कर रही है। मोदी लहर में भी पार्टी बंगाल में जीत को तरस गई थी। उत्तर प्रदेश में 80 सीट, उसके बाद हर बड़े राज्यों में बीजेपी की पकड़ मजबूत है। बाकी बच गया पश्चिम बंगाल, वहां 42 सीटें हैं। थप्पड़ की इस लड़ाई में अब पश्चिम बंगाल बहुत आगे बढ़ गया है। अब प्रधानमंत्री मोदी पर ममता ये आरोप लगा रही है कि प्रधानमंत्री मोदी चुनाव की आड़ में पश्चिम बंगाल में समानांतर सरकार चला रहे हैं। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में कुल 42 लोकसभा सीटें हैं। छह चरण अब तक 30 सीटों पर चुनाव हो चुका है, बाकी बची 12 सीटें। इसी वजह है कि अब दोनों तरफ जंगी जुबानी है। इस नफरत का ये आयाम है कि टीएमसी के कार्यकर्ता बीजेपी वाले को दुश्मन मान बैठे हैं। हर चरण के चुनाव में नजर आ रहा है कि कहीं पैर टूटता तो कहीं हाथ और कहीं हत्या हो गई है। अब तो जय श्री राम के नारे में भी ममता बनर्जी को नाराज कर दिया है। पश्चिम बंगाल में बीजेपी में इस नारे को उछालकर बचाना चाहती है कि ममता बनर्जी हिंदू के त्योहारों से, उनकी पूजा अर्चना से उनकी नफरत करती है। फिलहाल ये पश्चिम बंगाल की आखिरी चरण में 12 सीटों पर मतदान है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी को लगता है कि दिल्ली के लिए बंगाल को काबू में करना होगा और ममता को लगता है कि अगर बंगाल निकल गया तो फिर बचेगा क्या। जो डर मायावती को यूपी में है वही डर बंगाल में ममता को, और इस डर से मायावती और ममता को बेलगाम कर दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, देश भर के गरीबों के लिए आएगी कर्ज माफी की बम्पर योजना, नई सरकार का सिर्फ इंतजार है। जी हां दोस्तों, देश में एक ऐसी यूनिवर्सल डेट रिटर्न स्कीम आने की तैयारी की जा रही है जिसमें से छोटे कर्ज लेने वाले सभी लोगों का कर्ज माफ किया जा सके। इस योजना नई सरकार के आने पर लागू की जाएगी। इस तरह के अंतर्गत छोटे कारोबारी, छोटे किसानों और शिल्पकारों जैसे सभी छोटे कर्जधारियों को यह शामिल किया जाएगा। इकोनॉमिक टाइम के अनुसार एक कर्ज माफी योजना का लाभार्थी तय करने के लिए एक खास आय और एसेट की सीमा तय की जाएगी। सूत्रों के मुताबिक इसकी सालाना आय जो होगी वो साठ हजार की आय होगी और पैंतीस हजार या उससे कम बकाया कर्ज और बीस हजार रुपए या उससे कम के एसेट की आधार पर बनाया जा सकता है। कॉरपोरेटर मामले के सचिव आई श्रीनिवास ने एक अखबार में बताया कि यह एक अच्छी खबर से तैयार कर्ज माफी योजना होगी जिसमें से छोटे किसान, शिल्पकारों, छोटे कामगारों और अन्य व्यक्तियों को कर्ज में शामिल किया जा सकता है। कॉरपोरेशन मामले के मंत्रालय द्वारा तैयार की गई इस योजना लाने के लिए इंसॉल्वेंटी और वैक्स एसपीसी के कई फीचर में इसका बदलाव किया जाएगा। इस योजना का सालाना करीबन बीस हजार करोड़ रुपए या उससे अधिक खर्च हो सकते हैं, लेकिन लाखों लोगों को फायदा हो सकता है। यह रकम यह देखते हुए ज्यादा नहीं कही जा सकती कि एक साल में एक एक कंपनी के ऐसे हजारों करोड़ रुपए के कर्ज माफ करने पड़ते हैं। गौरतलब है कि अभी छोटे कर्जदारों को ऐसी कोई राहत नहीं दी जाती है और इसके लिए पर्सनल इंसॉल्वेंट चैप्टर के कुछ बदलाव करने बहुत जरूरी है। कॉरपोरेट मामला यह पूरा भरोसा करता है कि अगली एक तिमाही में इस योजना के अंतिम रूप दे दिया जाएगा। इस तरीके के योजना अगली साल आने वाली लागू करने के लिए तैयार है। एक इंसॉल्वेंसी और वैक्सीन बोर्ड ऑफ इंडिया की एक ऑनलाइन प्रणाली हो सकती है जिसमें से आवेदक के विचार के लिए पूरी अलग से टीम बनाई जाएगी। सिर्फ एक तरह के, के कर्ज माफी के लिए एक अलग सेल बनाया जाएगा। इसमें से कर्ज माफी के आवेदन करने वालों को नए सिरे से उनका जीवन शुरू करने का मौका मिलेगा। जो लोग यह साबित कर देंगे कि उनकी आय और एसेट निर्धारित सीमा के भीतर है, उसका कर्ज माफ हो जाएगा और वे आगे अपना जीवन नए सिरे से शुरू कर पाएंगे। उनके क्रेडिट हिस्ट्री का भी बचाव किया जा सकता है। गौरतलब है कि इससे पहले देश के किसानों की कर्ज माफी की कई योजना चली। संकट में फंसने वाले कॉरपोरेट की कर्ज माफी या कर्ज लौटाने के सहूलियत जैसी सुविधाएं मिलती है, लेकिन आम लोगों के लिए ऐसी योजनाएं अभी तक नहीं थी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, चीन को सबक सिखाने के लिए भारत सहित कई देशों को एकजुट कर रहा है अमेरिका। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका हिंद प्रशांत महासागर क्षेत्र के राष्ट्रों की संप्रभुता सुनिश्चित करने के लिए भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और दक्षिण कोरिया जैसे देशों को एकजुट करने की कोशिश कर रहा है। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने कहा है कि इस तरीके के इन देशों को किसी दबाव का सामना नहीं करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, दक्षिण चीन सागर में अमेरिका, फिलीपींस और जापान की नौसेना के साथ साथ भारतीय नौसेना के संयुक्त नौसेना अभ्यास में भाग लेने के कुछ ही दिन बाद यह टिप्पणी आई है। यह इस तरीके के प्रथम अभ्यास है। गौरतलब है कि दक्षिण चीन सागर पर चीन अपना वर्चस्व दिखाने की कोशिश कर सकता है। पोम्पियो ने कैलिफोर्निया में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि हम ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और दक्षिण कोरिया जैसे समान विचार वाले राष्ट्रों को एकजुट कर रहे हैं ताकि हिंद प्रशांत क्षेत्र का प्रत्येक देश किसी तरीके के किसी भी दबाव में न रहे। उन्होंने कहा है कि वह स्वतंत्र और खुली व्यवस्था के प्रति एक व्यापक प्रतिबद्धता का हिस्सा है। पोम्पियो ने कहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की नीतियां एशिया में महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका ने दक्षिण चीन सागर में अमेरिका के उनकी सैन्य उपस्थिति को मौजूद किया है। पोम्पियो ने कहा है कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की नीतियां एशिया में महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा है कि अमेरिकी से चीन सागर में अपनी सैन्य अभ्यास को मौजूद। पोम्पियो ने चीन पर निशाना साधते हुए कहा है कि हमारे राष्ट्रपति ने चीन को हमारा सामान चुराने से रोकने के लिए कार्रवाई की है। अब किसी भी अमेरिकी कंपनी को चीन में व्यापार करने के नाम पर उसकी तकनीकी खूबियों पर सौदा नहीं करना होगा। वहीं चीन का दावा है कि दक्षिण चीन सागर का लगभग पूरा राजनीतिक क्षेत्र उसके पास है, जबकि Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, Taiwan और वियतनाम भी इसमें दावे करते हैं। चीन का कहना है कि अमेरिका, भारत और जापान का कोई वहां पर दावा नहीं है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे का विवादित बयान, पूछा कांग्रेस 40 सीटें जीती तो मोदी लगाएंगे फांसी। जी हाँ दोस्तों, लोकतंत्र का महापर्व बीतने से पहले ही जीत के लिए बार बार पलटवार की गंदी पॉलिटिक्स शुरू हो गई है। कांग्रेस के कद्दावर नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ एक ऐसा बयान दिया है जो विवादों के सुर्खियों में आ गया है। खड़गे ने एक चुनावी सभा में कहा है कि अगर हमें 40 सीटों से ज्यादा मिली तो क्या मोदी दिल्ली में विजय चौक पर फांसी लगाएंगे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि मोदी जी जहां भी जाते हैं कहते हैं कि कांग्रेस को लोकसभा से 40 सीटें ही नहीं मिल पाएगी। क्या उनमें से कोई भी यह मानता है कि अगर हमें 40 सीटों से ज्यादा मिली तो क्या मोदी जी विजय चौक पर फांसी लगाएंगे? अब इसे कांग्रेस की झीक कहें या डर के तहासा, चुनाव अभी पूरा बीता ही नहीं कि पार्टी के बड़े नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कांग्रेस को 40 सीट जिताने का दावा कर प्रधानमंत्री मोदी पर विवादित बयान भी दे डाला है।
प्रधानमंत्री मोदी की रैलियों का हवाला देकर के खड़गे ने यह भी बताया है कि कांग्रेस कोई कच्ची पार्टी नहीं है, वो 40 सीटें आसानी से जीत सकती है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी उस पर अभद्र टिप्पणी भी कर दी। कर्नाटक के गुलबर्ग संसदीय क्षेत्र में तीसरी बार चुनावी मैदान में उतरे खड़गे कलबुर्ग के एक रैली में संबोधित करते हुए उन्होंने एक विवादित बयान दे दिया है, लेकिन पार्टी का अब यही मानना है कि वो मुश्किलों में डर रहे हैं, क्योंकि चुनावी समीकरण समझे तो आपको बता दें कि वो एक बहुत ही बुरी तरीके से फंस जाएंगे। लोकसभा की 543 सीटों में सरकार बनाने के लिए 50 फीसदी से ज्यादा यानी कम से कम दो सौ बहत्तर सीटें होनी जरूरी है, लेकिन कांग्रेस अकेले दम पर सिर्फ 40 सीटें जीतने का दावा कर रही है। चुनावी चरण के छठी दहलीज पार कर चुकी पार्टियों को अब बस आखिरी रण का ही इंतजार है।